इनफैक्ट आपके पास कुछ ऐसी कंपनी हैं पोर्टफोलियो जिसमें लेगेसी पावर के भी एसेट्स हैं और रिन्यूएबल में भी काम कर रही हैं, ऐसे कुछ ब्लेंडेड कंपनीज भी हैं।
क्योंकि आज हर एक कंपनी जो जो थर्मल थी वो ही रिन्यूएबल में इन्वेस्ट कर रही है।
बना रही है।
एनटीपीसी के पास थर्मल था वो भी रिन्यूएबल डाल रहा है, टाटा पावर के पास थर्मल और हाइड्रो था वो भी रिन्यूएबल कर रहा है, जेएसडब्ल्यू के पास थर्मल है वो भी रिन्यूएबल कर रहा है।
हम्म।
तो आज वो एक चॉइस नहीं है, लेकिन मेरा ये मानना है कि अगर आपको, अगर इंडिया को मैन्युफैक्चरिंग बेस बनना है तो आपको 24/7 स्टेबल पावर चाहिए, और वो स्टेबल पावर के लिए आप बिना थर्मल इन द मिक्स नहीं चला सकते सिर्फ रिन्यूएबल पे।
तो बेसिकली पॉइंट ये है कि एक तो जनरेटर्स और थोड़े ट्रांसफार्मर्स और ग्रिड वाले प्लेज हैं, उनके प्लेज,
और जो डिस्ट्रीब्यूशन है, जो हाई टेंशन, जो पावर ग्रिड कैपेक्स करती है, उसके जो बेनिफिशियरी हैं उनमें उनमें ध्यान रखना।
हम्म हम्म उनमें थोड़ा सा आपको पोर्टफोलियो रखना चाहिए। हुए हैं। मुझे तो याद है, बिकॉज मैं यूपी से हूँ, कि वहाँ पे कई हिस्सों में तो बिजली का बिल पे देने की वो भी नहीं थी, मतलब टी एन डी लॉसेज इतने बढ़ गए थे, कई स्टेट्स में लाखों करोड़ के चले गए थे, फिर वो रिफॉर्म हुए। उसके बाद हमने देखा कि कैपेक्स होना शुरू हो गया, नई generation lines, wires and cable, transformers, ये आपने अपने कुछ पोर्टफोलियो में कैप्चर भी किया है। लोगों का ये व्यू आ रहा है कि वो हिस्सा कई लोगों के लिए बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, जैसे आपके फंड के लिए, बट यहाँ से रनवे जो है पावर चेन में आप सबसे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी कहाँ देखते हैं? जनरेटर्स में, वो भी थर्मल या अभी न्यू एज जनरेटर्स, या आप ट्रांसफार्मर्स, कैपिटल गुड्स या वायर्स एंड केबल्स, ये पूरी जो वैल्यू चेन पावर की बनी है, पावर रिफॉर्म्स के ट्रिगर होके, आपको वहाँ पे क्या दिखता है?
देखिए, <clears throat> एक विद इन पावर आप थर्मल से जनरेट करें या रिन्यूएबल से जनरेट करें, आपको ट्रांसमिशन तो करना पड़ेगा, आपको ट्रांसफार्मर तो लगाना पड़ेगा, आपको केबल्स तो लगाने पड़ेंगे।
हम्म।
ऐसा तो नहीं है कि सोलर से आया तो अलग कुछ हवा से जाएगी इलेक्ट्रिसिटी, वो तो केबल।
सही बात है।
तो मुझे लगता है कि जो ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन का जो केपेक्स वैल्यू चेन है वहां पे तो तेजी होनी है।
हम्म। ओके।
हालांकि मुझे ये लग रहा है कि यहां से लेके अगले चार पांच साल थर्मल कैपेसिटी भी डालनी पड़ेगी। हालांकि ये जो बोलते हैं कि रिन्यूएबल्स पे ज़्यादा अपना फोकस है, बट रिन्यूएबल का एक चैलेंज ये है कि वो पीक पावर की कैपेसिटी या जो डिमांड है वो फुलफिल नहीं कर सकता अनलेस कि आप इनफ बैटरी स्टोरेज डाल सको।
हम्म। नहीं कर,
अगर आप, क्योंकि धूप आता है दिन तो आप पावर जनरेट करते हो, अगर आप उसको स्टोर कर सकते हो तो फिर आप शाम को और रात को वो यूज कर सकते हो।
सही बात,
तो मुझे लगता है कि अगले कई साल रिन्यूएबल और थर्मल दोनों ही चलेंगे।
दोनों।